नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हाल ही में हुई है एक बहुत ही पॉजिटिव डेवलपमेंट। भारत और Israel की कोऑपरेशन हम देख रहे हैं कि हर साल लगातार इंप्रूव हो रही है। अब हाल ही में दोनों कंट्रीज ने ये डिसाइड किया है कि ये दोनों देश मिलकर बनाएंगे futuristic aluminium air batteries. Aluminium, aluminum दोनों प्रोनाउंसिएशन ठीक है, कोई भी आप यूज यहाँ पर कर सकते हैं। Now first of all यहाँ पे आप देखोगे article, Indian Oil Corporation IOC और Israel की कंपनी Phinergy ने एक जॉइंट वेंचर बना दिया है जिसके अंडर ये डेवलप करेंगे aluminum air batteries, जो एक विकल्प होगी लिथियम आयन बैटरीज का। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ना सिर्फ India के लिए, पूरी दुनिया के लिए भी। और इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह देखिए कि जैसे ही ये जॉइंट वेंचर बना है, कई कंपनीज ऑलरेडी आ चुकी हैं। For example Maruti Suzuki, Ashok Leyland, ये लोग कह रहे हैं कि जैसे ही आप यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी है डेवलप करोगे, हम जल्द से जल्द इसकी कमर्शलाइजेशन स्टार्ट कर देंगे, मतलब कि इसके जो प्रोडक्ट्स हैं ये बेचना भी स्टार्ट कर देंगे। ये बहुत अच्छा स्टेप है, ये भी काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट है। Now simple words में मैं आपको ये बताता हूँ कि Israel की कंपनी Phinergy है क्या और किस तरीके से भारत के साथ इनकी कोऑपरेशन बढ़ी। देखो, Phinergy एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपनी है Israel की। इनका मेन काम ये है कि एल्यूमिनियम और जिंक एयर मेटल बैटरीज ये डेवलप करे। ये चाहते हैं कि दुनिया को एक विकल्प मिल जाए लिथियम आयन बैटरीज का। और भारत सरकार ने इस कंपनी में देखा काफी पोटेंशियल। मोस्ट प्रोबेबली Israel की सरकार ने कहा होगा कि ये कंपनी इन the future काफ़ी डेवलप करेगी, हम चाहते हैं कि आप यहाँ पे पार्टनर कर लो। तो इसलिए इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन जो भारत की सरकारी कंपनी है, इसने छोटा सा एक स्टेक परचेज कर लिया था Phinergy का 2017 में। उसके बाद 2018 में जब Israel के prime minister Benjamin Netanyahu India में आए, तब एक प्रॉपर लेटर ऑफ इंटेंट भी यहाँ पे साइन किया गया और ये डिसाइड कर लिया गया कि ये दोनों कंपनी जो हैं आईओसी और Phinergy, ये बनाएंगी एक जॉइंट वेंचर और मिलकर काम करेगी ultra light weight aluminium air batteries पर। अब यहाँ पे आप पूछेंगे ये aluminum air battery है क्या और लिथियम आयन बैटरी का विकल्प खोजने की आवश्यकता भी क्या है। सबसे पहले आपको जानना होगा बैटरीज में ना एक अलग से सेगमेंट होता है, एक अलग से आप कह सकते हैं कैटेगरी है जिसको हम कहते हैं metal air electrochemical cell based battery की। इसमें बहुत सी बैटरीज आती हैं, primarily sodium air, potassium air, zinc air, magnesium air, calcium air, aluminium air, iron air और इवन सिलिकॉन एयर। इसके काम करने का तरीका यहाँ पे आप देख सकते हैं। हर केस में यहाँ पे क्या होगा, आप यूज करोगे एक इलेक्ट्रोलाइट को, ऑक्सीजन को यूज करोगे आप, और कोई भी आपको मेटल यहाँ पर यूज करना है और ये प्योर मेटल जैसे डिग्रेड होगा यहाँ पर ये एनर्जी प्रोड्यूस करता रहेगा। और इस टाइप की बैटरी की मेन खासियत ये है कि ये काफ़ी कम स्पेस लेती है, अल्ट्रा लाइट वेट होती है। और आप अगर बात करो overall storage to energy capacity की, तो जितने एरिया में आप अगर स्टोर करोगे लिथियम आयन बैटरी को और उतने एरिया में आप अगर स्टोर करते हो फॉर एग्जांपल एक aluminum air बैटरी को, तो ये जो aluminum air battery है ये आपको देगी 10 गुना ज़्यादा एनर्जी। अब यहाँ पे आप कहेंगे okay so lithium ion batteries का हमारे पास विकल्प आ चुका है, फ्यूचर is here, तो लिथियम आयन बैटरीज तो कुछ ही दिनों की मेहमान है, ये टेक ओवर कर लेगी। नहीं, ऐसा भी नहीं है।
आपको पहले यहाँ पे एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए कि हम लिथियम आयन बैटरीज का विकल्प खोज क्यों रहे हैं। देखो, प्रॉब्लम यहाँ पे सबसे बड़ी ये है कि लिथियम आयन बैटरीज को बनाने के लिए सबसे बेसिक जो आपको चाहिए इंग्रेडिएंट ये है लिथियम। और लिथियम क्या है कि धरती में फाइनाइट है, मतलब कि एक सर्टन लिमिट के बाद धरती पर लिथियम हो जाएगा ख़त्म। कई एस्टिमेट्स हमको ये बताते हैं कि 2030 तक की जो नीड है आज के समय लिथियम की, क्योंकि लिथियम आयन बैटरीज इतनी बन रही है दुनिया भर में, टेस्ला काम पे लगा हुआ है, उसके अलावा वेरियस और कंपनीज हैं, लगातार लिथियम आयन बैटरीज प्रोड्यूस हो रही हैं। और उसके अलावा भी आप अगर देखो तो लिथियम आयन बैटरीज सिर्फ हम आ, कार्स के लिए, स्कूटर्स के लिए या फिर बस के लिए नहीं बनाते। लिथियम आयन बैटरी आपके फ़ोन में है, आपके लैपटॉप पे है, आपके घर में वेरियस और डिवाइसेज होंगे, वहाँ पर आप इस्तेमाल कर रहे हो लिथियम आयन बैटरी का। तो लिथियम आयन बैटरी काफ़ी हद तक खत्म हो रही है। और यहाँ पे आप देखोगे दिसंबर 2020 का आर्टिकल है फ्रॉम फोर्ब्स कि लिथियम इज रनिंग आउट, और 2030 तक बताया जा रहा है कि लिथियम एक्चुअली इतना महंगा हो जाएगा कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को भी लोग बहुत ही सोच समझ के इस्तेमाल किया करेंगे। ऑलरेडी अगर हम बात करें इसी साल 2021 में लिथियम का क्रेज़ इतना है, उसकी डिमांड इतनी है कि लिथियम के जो प्राइसेस हैं ये 88% बढ़ चुके हैं और इन द फ्यूचर जो ये प्राइसेस का जंप है ये लगातार आता रहेगा। तो एक तरफ लिथियम की जो सप्लाई है कम हो रही है, लिथियम के जो प्राइसेस हैं ये भी राइज कर रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है हमको एक ऑल्टरनेटिव चाहिए। इसका ये कतई मतलब नहीं है कि लिथियम को यूज़ करना बंद कर दो। हम लिथियम को आने वाले 50 या फिर इवन 70 साल तक चला सकते हैं अगर लिथियम के साथ साथ हमारे पास एक और टाइप की भी बैटरी हो। और इसलिए दुनिया आज के समय फोकस कर रही है एल्यूमिनियम एयर मेटल बैटरी पर, क्योंकि पहली बात तो धरती का जो क्रस्ट है वहां पर सबसे ज़्यादा एबंडेंट मेटल कौन सा है, सबसे ज़्यादा मिलने वाला वहां पर मेटल कौन सा है, ये है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम आपको हर जगह मिल जाएगा, बहुत सस्ता है और इजीली अवेलेबल है कई सदियों तक। मैं कहूँगा आराम से एल्यूमिनियम ख़त्म नहीं होने वाला। अगर जो इसकी कंजम्पशन है हम बढ़ा भी दें तब भी एल्यूमिनियम ख़त्म नहीं होने वाला। उसके अलावा आप अगर देखो तो जो इसके प्राइस हैं ये लिथियम से काफ़ी सस्ते भी हैं, इसलिए aluminum air battery को लेकर लोग काफ़ी एक्साइटेड है कि ये एक्चुअली है भविष्य। हो सकता है कि भविष्य में लिथियम आयन बैटरीज आप कह सकते हैं आउटडेटेड हो जाए और ओवरऑल लोग यूज़ करना स्टार्ट कर दे aluminum air batteries को। नाउ अब तक सुनने में काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि मैंने आपको aluminum air battery की जो कमियां हैं ये बताई नहीं है। कमियों की अगर हम बात करें तो देखो इसमें काफ़ी मैं कहूँगा रिस्ट्रिक्शंस भी हैं। लिथियम आयन बैटरी की सबसे बड़ी खूबी ये है कि आप इसको रिचार्ज कर सकते हो। आपके फ़ोन में लिथियम आयन बैटरी है, दिन में कई बार आप रिचार्ज करते होगे अपने फ़ोन को। आप हो सकता है कि आपके पास अगर कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल है तो उसको भी आप रिचार्ज करते होगे। वेरएज जो aluminum air battery है इसको आप रिचार्ज नहीं कर सकते। ध्यान से सुनना, एक बार आपने इसको यूज़ कर लिया, हालांकि जो इसका यूज़ है ये एक लिथियम आयन बैटरी से काफ़ी लंबा चलेगा, 10 या फिर हो सकता है इवन 12-13 गुना ज़्यादा, मगर एक बार इसके अंदर जो एल्यूमिनियम की रॉड होगी ये गल गई तो उसके बाद जो इसके अंदर कंपोनेंट्स हैं उनको आपको रिप्लेस करना होगा। यहाँ पे फिर से डिस्टिल्ड वाटर डालना होगा, हो सकता है कि एक एल्यूमिनियम की फ्रेश रॉड डालनी पड़े, फिर उसके बाद जो ये बैटरी है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मान लो एक ट्रक ड्राइवर है, वो एक बहुत ही लंबी जर्नी पर है, रास्ते में aluminum air battery अगर ख़त्म हो गई तो अनलेस वो हाईली स्किल्ड ड्राइवर है, उसको पता है कैसे रिप्लेस करते हैं बैटरी को, तो वो आगे बढ़ता रहेगा, नहीं तो वहीं पर उसकी जर्नी हो जाएगी ख़त्म। तो ये अभी भी देखो एक काफ़ी बड़ी मैं कहूँगा रुकावट है aluminum air battery के सामने कि ये रिचार्जेबल नहीं है और जो इसके कंपोनेंट चेंज करने का प्रोसेस है वो भी इतना सिंपल नहीं है। तो आईओसी और Israel की फर्म यही कोशिश कर रही है कि क्यों ना जो यहाँ पर चेंजेस हमको चाहिए, अगर मान लो एल्यूमिनियम गल गया और यहाँ पे डिस्टिल्ड वाटर चाहिए यहाँ पे इसको फिर से, ये जो प्रोसेस है अगर इसको बना ले थोड़ा सा सिंपल, तो aluminum air battery इस पूरी दुनिया को कर सकती है रेडिकली ट्रांसफॉर्म। तो इन वेरी सिंपल वर्ड्स, आपके मोबाइल फ़ोन में, आपके लैपटॉप पे, वहाँ पर लिथियम का इलाज होगा, मगर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की अगर हम बात करें तो वहाँ पर बिल्कुल aluminum air battery हो सकती है द नेक्स्ट बिग थिंग। और इसके लिए अभी कुछ यहाँ पे डेवलपमेंट और चाहिए होगी, कुछ यहाँ पे डिज़ाइन में चेंजेस चाहिए होंगे, अगर वो हम कर लेते हैं तो that will be great for India and the world overall. So ये है एंड इस वीडियो का, उम्मीद करता हूँ काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिला होगा। Thanks for listening and as always God bless you all.